हेलो दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ इस वीडियो के अंदर तीन दिन में आप कैसे सब्जियों के सीड उगा सकते हैं। वो भी बहुत ही अच्छे और सही ढंग से, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में जो करेले के सीड हैं, मैंने इसी ढंग से उगाए थे, पूरे अच्छे तरीके से ये उगे हुए हैं, पूरे हेल्दी हैं। और जो उगाने का तरीका है मेरा थ्री दिन के अंदर, वो देखिए ये है। और इसको यहाँ से कैसे ट्रांसप्लांट करना है, इसके ऊपर वीडियो है मेरा। अगर आप पूरा बिना स्किप किए हुए देखेंगे तो आप भी इसी तरह से अच्छे तरह हेल्दी plant ग्रो कर सकते हैं। ये देखें, जो सबसे पहले मैं ये जो सीड है इसके ऊपर ही बात करूँगा। ये मैंने जो तरबूज के जो सीड थे वो उगाए हुए हैं, तो मैं यहाँ से निकालूँगा इनको। कुछ ये तोरी के हैं, तरबूज के नहीं हैं दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा। ये देखें, अगर आप भी चाहते हैं इसी तरह से बड़े भी आपका जो सीड लगाया हो, हो उस नर्सरी को ट्रांसप्लांट करना चाहते हैं सही तरीके से, सही, तो आप ज़रूर देखें मेरा पूरा वीडियो। थोड़ा वीडियो लंबा ज़रूर हो जाएगा, लेकिन क्या है कि अगर आप वीडियो सब plant लगाना चाहते हैं तो आपको देखना पूरा ही होगा वीडियो। और ये जो सीड है मेरे, ये ले, ये करेले के भी सीड हैं, ये देखिए पूरे हेल्दी हैं ये। और अब इसके बाद इसके अंदर जो सॉइल ऐड करनी है उसके ऊपर बात करूंगा मैं। एक पार्ट तो हमने जो गार्डन की मिट्टी है वो ले ली है। और मैं बता दूं ये छः गिलास हैं, इस गिलासों में मैंने ट्रांसप्लांटिंग करनी है। छः गिलास मैंने मिट्टी ले ली है, उसके अंदर एक गिलास मैं रेत का लूँगा और दो गिलास मैं अपने घर के अंदर जो पत्तों से बनाई हुई डी कंपोस्ट वर्मी कंपोस्ट है वो लूँगा। और दो पार्ट मैं कोकोपीट यहाँ पे यूज़ नहीं करूँगा, लकड़ी का बुरादा जो होता है मिक्सर उसको यूज़ करूँगा, लगाऊंगा इसके अंदर। ये देखिए इस तरह से। ये जो अगर हम डायरेक्ट मिट्टी और खाद ही यूज़ करते हैं, लगा इसमें बरत लेते हैं, तो क्या होगा कि मिट्टी काफ़ी ज़्यादा हार्ड होगी, जो हम ये हमारे इसके रूट्स हैं वो ग्रोथ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि मिट्टी के अंदर जब हम पानी डालेंगे ये मिट्टी काफ़ी ज़्यादा सख्त हो जाएगी। ये मिक्सचर हमारा तैयार हो चुका है।
और ये देखें, इस तरह से हम थोड़ा सा स्पेस छोड़ लें ऊपर, जो कि पानी डालें। पूरा मिट्टी को इस तरह से प्रेस ना करें ग्लास के अंदर। और इसके बाद जो इसमें पानी देना है वो स्प्रिंग स्प्रे करके देना है, डायरेक्ट ही नहीं डालना। या तो आप किसी ट्रे के अंदर डाल के ग्लास के नीचे जो मैंने होल किए हैं ये वाला थोड़ा सा ज़्यादा पानी रख दें, अपने आप जितनी ज़रूरत होगी ये plant के plant ले लेंगे पानी। ये हमारे जो लगाए हुए सीड्स हैं, मिट्टी खींच लेती है ना पानी नीचे से। तो ये अभी मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए थोड़ा सा आगे का प्रोसेस मैं शुरू करता हूँ, क्योंकि वीडियो मैं वीडियो मैं चाहता हूँ जितनी ज़्यादा छोटी से छोटी हो तो अच्छा रहेगा। और मैं जो सीड लगाने हैं उस इसके अंदर वो भी बताऊँगा। कोई इसके अंदर जब सीड लगाने हैं आपको अपन सोचते हैं कि सीड को थोड़ा सा गिल्ला कर लें, भिगो लें, इस चीज़ की ज़रूरत नहीं होती। ये देखें। और क्या सबसे बड़ी बात यह है कि इस सीड को इस तरह से लगाने के बाद आपको शेडेड एरिया में रखना है, ना कि सीधा डायरेक्ट ही सनलाइट के अंदर रख देना है। ये जो करेले के मेरे सीड्स हैं, ये मेरा, मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, लेकिन पहला वीडियो मेरा ऐसा होगा कि सबसे तेज़ जो मैं सीड लगा रहा हूँ उगन जर्मिनेशन करके। सबसे पहले मैंने एक वीडियो बनाया, देखा मैंने कहा इसके बाद क्या ये चलते भी हैं, ग्रोथ भी कर जाएंगे। यहाँ से मैं निकाल कर ट्रांसप्लांटिंग तो कर दूंगा, लेकिन चलेंगे या ना चलेंगे, इसके ऊपर पहले वीडियो बनाया था मैंने। लेकिन ये चल काफ़ी अच्छा, इसकी जो क्वालिटी आप देखा ही है इस वीडियो के अंदर, पहले सबसे पहले मैंने जो दिखाया है बहुत अच्छी रही है। अब ये तोरी के बीज हैं मेरे, मेरे और भी सब्जियों के सीड लगा के मेरा प्रोसेस जो चल रहा है, मैं उसके ऊपर भी आपको आगे की जो उस गर्मियों के सीड होंगे मैं उसके ऊपर पूरा जानकारी दूंगा, कैसे सब्जियां लगानी है, कैसे क्या नाम आगे कौन सी खाद डालनी है, सब चीज़ों के बारे में बताता रहूँगा आपसे। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि जो भी मैं दे, आप देख सकते हैं कितनी वीडियो मैं अभी डाल रहा हूँ सब्जियों के ऊपर। तो मैं ये अपने गार्डन के अंदर ये ज़्यादातर मेरे पास छत का एरिया है तो मैं टेरिस गार्डन ही बनाता हूँ। ज़मीन में बहुत ज़्यादा कम होंगी वीडियो देखने को मिलेंगी आपको मेरी। अगर आप इसी तरह से मुझे फॉलो करते रहेंगे, हो सकता है आपसे कुछ कमेंट करेंगे तो मुझे कुछ काफ़ी कुछ सीखने को भी मिलेगा। अगर मैं कोई यहीं पे कोई ऐसी गलती करता हूँ, आप मुझे कमेंट करके जब बताते हैं तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है कि क्या अभी क्या नाम, अगर आपने मुझे सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल का आइकन बटन ज़रूर दबा लें ताकि आपको इस चीज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ये देखिए, अभी मैं चाहता हूँ एक बार क्यों ना आपको ये सीडों को रिफिल करके दिखा दूँ। मैं चार सीड निकालूंगा इसके अंदर। ज़्यादा सीड, जैसे कि मैंने करेले के सिर्फ चार सीड ही पहले भी डाले थे, वो करेला था, ये करेली है। ये देखिए मैंने यही वाला जो कोको फीड यूज लाइट करना है, इसमें कोई भी खाद वगैरह नहीं मैं करता हूँ। एक, दो, तो इस तरह से ये ना ही इसमें ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत पड़ती है। इसको ऐसे ही आपने इसको ढक्कन से रिमूव करना है। अगर दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करके ज़रूर बताएं, कमेंट करें। पानी के लिए मैं हमारे इस पर पानी नहीं दूंगा, अभी बारिश काफ़ी ज़्यादा हो रही है, तब इसलिए आगे तो मैं काफ़ी बाहर भी वीडियो शूट करता हूँ, लेकिन अभी मैं कमरे के अंदर ही शूट कर रहा हूँ ये वाला। इसको बाहर मैं इसी तरह बारिश में रख दूँगा। नमस्कार दोस्तों।